नमस्कार, आप देख रहे हैं Aajtak, मैं हूं आपके साथ नवजोत रंधावा। इस बुलेटिन में सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं कि किस कदर मौसम ने, या कहें कि बिगड़े मौसम ने कई इलाकों की शक्ल सूरत पूरी तरह से बदल दी है। लोग दहशत में, बारिश और बाढ़ की वजह से तबाही की तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं और ये ऐसी तस्वीरें हैं जो आपको हिलाकर रख देंगी। दो तस्वीरें देखिए, पिथौरागढ़ की और मध्य प्रदेश की। भारी बारिश की वजह से नदी नाले उफान पर हैं। पिथौरागढ़ की तस्वीर जहां पर मुंशियारी रोड पर नाले पर तेज बहाव में एक कार फंस गई। दूसरी तस्वीर भी देख लीजिए, मध्य प्रदेश के श्योपुर की है, जहां पर दो बस्तियों में बाढ़ का पानी घुस आया है। तस्वीरें 3 अगस्त सुबह 9 बजे की हैं और दोनों ही तस्वीरों में अंदाजा लगाया जा सकता है देखकर कि हालात किस कदर खराब है। पहाड़, एक तरफ पहाड़, दूसरी तरफ खाई और बीच में बहता दरिया और उसके बीच में फंस गई जिंदगियां। ये गाड़ी जो कि बीच में फंसी हुई है, मुंशियारी इलाका, जहां पर हालात इस कदर खराब हैं कि नहीं जानता कोई भी कि आगे क्या होने वाला है। पानी का तेज बहाव और इस बीच मुश्किल में कार सवार। और अब ये श्योपुर की तस्वीर भी देख लीजिए और इसको देखकर भी आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हालात किस कदर खराब है। निचला माला पूरी तरह से पानी में डूबा हुआ है। मजबूर लोगों ने ऊपरे माले पर शरण ले रखी है और ऐसे में अगर एक जगह से दूसरी जगह जाना हो तो वो तस्वीर भी जरा देखिएगा, क्योंकि रस्सी के सहारे एक घर से दूसरे घर में जाना पड़ रहा है और नीचे पानी का बहाव भी इतना तेज है कि आप घर से बाहर निकल ही नहीं सकते और ऊपर से लगातार वहां पर बारिश हो रही है। अगस्त का महीना आ चुका है, बावजूद इसके देश के कई ऐसे इलाके हैं जहां पर तेज बारिश या कहें कि इतनी बारिश हो रही है कि संपर्क ही कट चुका है। दो बस्तियां ये श्योपुर की जो पूरी तरह से जलमग्न है। तो पहाड़ों से लेकर मैदान तक कुदरत का कहर बरप रहा है। कहीं चट्टाने चकनाचूर हो रही हैं और ताश के पत्तों की तरह पहाड़ दरकते जा रहे हैं। कहीं मलबों का शोर दिलों में खौफ भर रहा है तो कहीं बेहिसाब बाढ़ सब कुछ अपने साथ बहा ले जाने पर आमादा है।
से जब कांपती है कुदरत तो उसकी शक्ल इस कदर बेनूर हो जाती है, बेरंग हो जाती है हरी भरी वसुंधरा। बेहिसाब परेशानियों का पहाड़ बहने लगता है रेत की तरह।
इस कदर चट्टानों को चकनाचूर होते देखना सिहरन भी पैदा करता है और अफसोस भी। ऐसा लगता है कि पहाड़ भस्म हो गया है और रेत बनकर चला आ रहा है, साथ में पत्थरों का मलबा अपने साथ उखाड़ता आ रहा है बड़े बड़े दरख्तों को। प्रकृति के तांडव की ये तस्वीरें Uttarakhand के चमोली में नारायण बगड़ की हैं। यहाँ परखाल मोटर मार्ग जाग गांव के पास भयानक भूस्खलन हुआ है। इतना मलबा नीचे गिरा कि रास्ता बंद हो गया, लोग परेशान हैं।
कल रात भयंकर बारिश होने के कारण परखाल टू चोपता मोटर मार्ग पर भारी बारिश के कारण जाके समीप पूरी चट्टान खिसकने से भारी नुकसान हुआ है, जिससे कि पूरी रोड बंद पड़ी है।
लोग इसलिए भी परेशान हैं कि कुदरत की इस मार से बचाने वाले इनके पास समय से नहीं पहुंचे।
ये तो काफ़ी मलबा आ चुका है और जेसीबी का नामो निशान नहीं है यहाँ पे अभी तक। और कितने सारे लोग यहाँ पे अब जो बाज़ार की जाने का इंतज़ार कर रहे हैं, यहाँ तो लोग पैदल जाने के लिए मजबूर हैं। और जो जेसीबी ऑपरेटर हैं या जो उनके रिस्पॉन्सिबल जो पर्सन हैं वो कहीं भी नज़र नहीं आ रहे हैं।
यही हाल बागेश्वर का है। देखिए ना, इस कदर मलबा बहता है कि रास्ते में आने वाले बड़े बड़े पत्थर चकनाचूर हो जाते हैं। बेहिसाब बरसात ने बागेश्वर को बदतर कर दिया है। जगह जगह चट्टानें लुढ़की पड़ी हैं, रास्ते बंद हैं, कुछ रास्ते पर मलबों का अंबार है और कहीं कहीं लोग फंसे हुए हैं। प्रशासन युद्ध स्तर पर रास्तों को खोलने की कोशिश में जुटा है, लेकिन जिस तरह से कुदरत ने कहर बरपाया है उसके आगे राहत बचाव में जुटे लोग भी पस्त नजर आते हैं। बेहिसाब भूस्खलन से कपकोट का क्षेत्र सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ है। 9 सड़कें बंद हो गईं, 20 गांवों से संपर्क कट गया। लगातार हो रही बरसात ने यहां जिंदगी को मुश्किल में डाल दिया है। यही हाल रुद्रप्रयाग का है। रुद्रप्रयाग में लगातार हो रही बरसात से जगह जगह जलभराव है। पूरा मयाली पानी से लबालब है। मलबे की वजह से जखोली मोटर मार्ग बंद है। बद्रीनाथ हाईवे और केदारनाथ हाईवे पर भी जगह जगह भूस्खलन हो रहा है। जिले की 14 सड़कें बंद पड़ी हैं।
केदारधाम में भी जबरदस्त बारिश हो रही है। पानी तो बरस रहा है, लेकिन पीने के पानी का संकट भी बढ़ रहा है।
2-3 दिन से लगातार मूसलाधार बारिश होने से आम जनमानस बहुत परेशान है, क्योंकि जो गांव के ग्रामीण क्षेत्रों की लिंक रोडें हैं वो बंद हो चुकी हैं, लोगों की आवाजाही ठप हो चुकी है, लोग अपना राशन पानी या अपने दूर दरार नहीं जा पा रहे हैं। और गांव-गांव में से लेकर चाहे मार्केट का हो या बाजार रुद्रप्रयाग का नगर क्षेत्र हो।
पहाड़ों पर इस वक्त दुर्गति है। कब कौन सा पहाड़ चकनाचूर होकर मिट्टी में मिल जाए कहा नहीं जा सकता। कब कौन सी पृथ्वी पाताल में समा जाए कुछ नहीं कहा जा सकता। चमोली से कमल नयन सिलोड़ी और बागेश्वर से जगदीश पांडे के साथ प्रवीण सेमवाल, रुद्रप्रयाग, आज तक।
पहाड़ के बाद अब जरा मैदानी इलाकों की तस्वीर भी हम आपको दिखा देते हैं, क्योंकि यहां पर जबरदस्त बारिश और नदी नालों में उफान की वजह से अलग अलग शहरों में बाढ़ का संकट मंडरा रहा है। इटावा, जालौन, औरैया तमाम इलाके ऐसे हैं जहां पर नदियां या तो खतरे के निशान के ऊपर बह रही हैं या फिर खतरे के निशान तक पहुंच गई हैं। निचले इलाकों में पानी भर गया है, लोग बेहाल हैं।
मंदिर डूबा, मकान डूबा, खेत डूबा, खलिहान डूबा, शमशान डूबा। उत्तर प्रदेश के इटावा में बारिश क्या हुई, मानो आसमान से मुसीबत ही बरस पड़ी हो। यमुना नदी का जलस्तर बढ़ा और किनारों पर बसे गांव देखते ही देखते टापू हो गए। दर्जन भर से ज्यादा गांवों में 10-10 फीट तक पानी भर गया। जान बचाने के लिए लोगों ने अपने घरों की छत पर ही डेरा डाल दिया। लेकिन बारिश की इस आफत के बीच कुछ लोगों को यह आसरा भी नसीब नहीं हो पा रहा है। इटावा शहर में बारिश अपने साथ कैसी आफत लाई है वो आप इन तस्वीरों को देखकर समझ सकते हैं। कई मोहल्लों में बाढ़ जैसे हालात हैं, मकान पानी के बीच घिरे हुए हैं, गलियां डूबी हुई हैं और जेसीबी मशीन की मदद से फंसे लोगों को बाहर निकाला जा रहा है ताकि इन सभी को शेल्टर होम में पहुंचाया जा सके।
यहाँ पे पीछे से यमुना बैक मार रही है चंबल के बढ़ने की वजह से, तो अभी जल स्तर 1 मीटर के आसपास लगभग बढ़ा हुआ है, तो इससे कुछ घर प्रभावित हो रहे हैं, तो उन लोगों को सुरक्षित निकाल लिया गया है और 7 लोग अभी निकाले गए हैं। और इन लोगों को हम लोग ये प्रशासन की तरफ से ऑप्शन दे रहे हैं कि जो हमारा अस्थायी शेल्टर होम बना हुआ है, बाढ़ कैंप से बोलते हैं, सुंदरपुर का शेल्टर होम है, वहाँ पे हमारे पास काफ़ी लोगों के रुकने की व्यवस्था हम लोगों ने बना ली है, तो वहाँ पे इनको रुकने का ऑप्शन दिया गया है, या ये अपने मन से बता रहे हैं अपने रिश्तेदार के यहाँ जाना चाह रहे हैं, तो उनकी इच्छा के ऊपर निर्भर करता है कि वो जहाँ जहाँ चाहेंगे वहाँ जाएंगे।
पूरे इटावा शहर की तस्वीर बेहद भयावह है। सैलाब शहर के लिए शामत बन गया है। इस हालात ने बुजुर्ग लोगों को 1971 की आई बाढ़ की याद दिला दी है, लेकिन इन लोगों का कहना है कि इस बाढ़ की स्थिति और ज्यादा खराब है।
पहले जैसी तो नहीं भाई, अब एक साल और आई थी,
वो लगभग कितने साल पुरानी बात है?
वो करीब 20 साल हो गई हुए।
हाँ, तो लगभग कौन से सन की बात है?
अब ऐसे मान ले 71 करीब।
ठीक है। तो तब जैसे कुछ हालात दिख रहे हैं?
हाँ, तब तक बहुत कम है।
हाँ, लेकिन हालात उस समय जो बाढ़ आई थी और आज जो बाढ़ दिख रही है, ये पानी कहाँ कहाँ तक कितने फुट लगभग भर गया होगा?
हाँ जे अब मंदिर वाले डूब गए, 10 फुट तो मंदिर डूबे ही गए, हनुमान जी पूरे डूबे हैं। और जहाँ इनकी पांडे जी की बिल्डिंग है, या एक मंजिल तो डूब ही गई है फिर।
एसडीआरएफ की टीमें लगातार राहत और बचाव काम में लगी हुई हैं, लेकिन संकट इतना ज्यादा है कि मदद पहुंचाना भी आसान नहीं है।
इटावा और औरैया, विशेष रूप से हमारी जो लोकसभा है, उस लोकसभा में जो चंबल का किनारा है और यमुना का, उससे जो सटे हुए गांव हैं, वो उनमें पानी काफ़ी मात्रा में पानी भर चुका है। और इटावा ज़िले के लगभग 6-7 गांव ऐसे हैं जो जलमग्न हो चुके हैं और वो संपर्क मार्ग से पूरी तरह से कट चुके हैं।
उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड इलाके में भारी बारिश की वजह से कई जिलों में बाढ़ जैसे हालात बने हुए हैं। औरैया जिले के गांवों का हाल देखिए, गले तक भरे पानी के बीच लोग फंसे हुए हैं। प्रशासन की टीम नावों के जरिए बाढ़ प्रभावित गांवों का दौरा कर रही है और लोगों तक जल्द मदद पहुंचाने का भरोसा दिला रही है।
सभी प्रकार की व्यवस्थाएं हैं। आप लोग ज्यादा से ज्यादा लोग वहां पर सुरक्षित स्थान पर पहुंचिए। वहां खाने पीने की सभी व्यवस्थाएं प्रशासन द्वारा मुहैया कराई जा रही हैं।
कई लोग ऐसे हैं जो बाढ़ के बीच अपना घर बार छोड़कर जा चुके हैं, क्योंकि अभी ना तो बारिश से राहत मिलती दिख रही है और ना ही पानी उतरने के कोई आसार हैं। शहर में घुसे सैलाब ने जालौन शहर की भी सूरत बिगाड़ दी है। कई इलाकों में पानी ही पानी नजर आ रहा है और एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए लोगों के पास सिर्फ नावों का ही सहारा रह गया है।
बाढ़ तो सब चारों तरफ से मतलब गांव की घेराबंदी कर रखी है पानी ने।
कितना कितना पानी बढ़ गया है?
काफ़ी सन 96 से मतलब रिकॉर्ड टूट गया है। 96 में बाढ़ आई थी, उसका रिकॉर्ड टूट गया है।
कुछ संपर्क मार्ग भी टूटे हैं क्या?
जी, जोई का जो मार्ग है बीकेपुर का मार्ग टूट गया है। कंजौसा पुल का जो बकेवर के लिए है मार्ग वो बंद हो गया है।
नदी के बढ़ते जलस्तर से लोग डरे हुए हैं, क्योंकि बढ़ता हुआ पानी कभी भी इनके आशियाने को अपनी चपेट में ले सकता है। बाढ़ के संकट के बीच एसडीआरएफ की टीमों ने मोर्चा संभाल रखा है ताकि बारिश की मार के बीच लोगों को जल्द राहत पहुंचाई जा सके। बुंदेलखंड के कई जिलों में हालात दिनों दिन खराब हो रहे हैं। मूसलाधार बारिश लोगों की जिंदगी पर भारी पड़ती जा रही है। बारिश की मार थमने के बाद ही यहां के लोगों को इस मुश्किल से पूरी तरह से राहत मिल सकेगी। आज तक ब्यूरो।
दुनिया उन्हें हॉकी का जादूगर।